वेलकम गाईस, ITL पर वीडियो में ओपो का फोन, इसमें अगर आपको जो है कॉन्फिगेशन चेक करने हैं, तो आप कैसे कॉन्फिगेशन चेक करेंगे, यह मैं आपको बताया है, बहुत इसी है सेम तरह से प्रोसेस करेंगे, तो आप इसीली जो है, इस कॉन्फिगेशन को चेक कर लेंगे, ठीक है, जो इस्टेप में आपको बता रहा हूं, वो सेम इस्टेप आपको फोलो करना है, और आप इस फोन की जो है, कॉन्फिगेशन, रैम, मैमोरी, इंटेनल इस्टोरेज और यह सभी चीजें आप इसीली चेक कर लेंगे, बस आपको इस्टेप फोलो करना है, बहुत असान है, छोटी सी वीडियो में बड़ा सा यूसफुल आपके लिए, और बस वीडियो अच्छी लगे, तो चैनल को भी शेर कर देना, वीडियो को शेर कर देना, लाइक कमेंट कर ठीक है, तो चलते हैं, सेटिंग के अंदर, फौन की безопасour हम ओपन करेंगे, यहाँ से समझ मी आगा या तो आप ऊपर से भी आके arrow के पिस पार जाकर टंश कर के, सेटिंग के अंदर एंटर कर सकते हैं, दोनो तरप से आप फौन की सेटिंग के अंदर जा सकते हैं, अब यहाँ पर ऐसे option आजाएंगे जिसमें आपको Wi-Fi और सारी network की setting ये मिल जाएंगी उपर ही connection में Wi-Fi, Bluetooth और mobile network, SIM network सभी आपको मिलेंगे तो हमें नीचे जाना है about के अंदर, नीचे आएंगे तो यहाँ पर about का option मिलेगा about device आपको इस पर touch करना है Android 13 है इसका official version है और जो device name है OPPO storage आपका 128 और इसका प्रोसेसर है वो Octa4 का Dimensity 6020 का लगा हुआ है 16.66 cm की screen size है इसकी 5RMH की battery है और 6GB RAM प्लस 4GB यह जो RAM है वो आपको 8 में भी मिल सकती है, 16 में भी मिल सकती है बस price का फरक होता है ठीक है कोई इससे कोई वो नहीं है और इसका front camera 8 दे रखा, rear 13 और 2 Megapixel ठीक है Android version तो मैंने आपको बताई दिया था 13 चल रहा है इसके अंदर और इसका जो developer option है वो मैं आपको बतायता हूँ developer option आपको मिलेगा sorry मैं हाथ ही आगे खटा दिया था, developer option आपको मिलेगा यह vision के अंदर vision में जाएंगे यहाँ पर उपर जो build number है यह kernel इन दोनों में से एक होता है तो इस पर आप touch करेंगे देखें और three time का option आगे नीचे आप four time प्रेस करेंगे इसको open करने से आपकी warranty खतम हो जाती है तो इस चीज का ध्याम रखना developer option open करने से पहले तो guys वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को जो सब्सक्राइब करना thanks for watching